पाने पत्का बंदा रहने वाला है और कोई इसका है नियुक्त मटवशन तुर इसको प्राइवेट अस्पिताल में और जो भी हमसे वहां उस्पिटल भेज दिया है और हम भी जा रहेँ है होस्पिटल में और हम से जूमत होगी इन्शाला करें उसके अलफ भी है ज्यादा नाजूख है पता नहीं वहाला रहम क्रें वह बच पाएगा निए बच पाएगा लेकिन हम पुरी कोशिश कर रहे कि उसको बचाए जाए जाए लॉक्डाउन में बहुत ज़ादा दिक्कत है हमने भी भेज गया है उनको फाइक से और हम जा रहें तुरंद हम पुरी कोशिश कर रहे हैं कि इस यूवक की जान बच जाए क्योंकि इसकी हालत बहुत सीरस है अभी हम जितना हो सकता है जल वाज में एक नीजी होस्पिटल में लेकाए हैं और हमने इनकी घरवाले से भी बात कि लेकिन घरवाले चाहते हैं कि इसको करणाल वगएरा भेज अब हम इनको अंबुलेंस की थूना हम इनको फेज रहे हैं और रास्ते में इसके बात करणाल में पहाए हूँर बहरे बेंके इनकी घरवाले इंको जाके दुश करेंगे बच जाने फिलाल इसका इलाज चल रहा है और जब थोड़ा ये ठीक हो जाएगा उसके बाद एंबुलेंस में हम इसको अमबाला ये जहां भी चाहते हैं घरवाले वहां बेजेगें लेकिन हमारा मकसद यही है कि इस युवक की जान बच जाए और ये अपने परिवार में सही सलामत पह कि अचया है ये कि सलामत इस फिली जाएगा ग्या हो जाएधंन इनको हम यहां से हायर सेंटर रेफर कर रहे हैं हायर सेंटर में इसायद इनकी जान बज़ए क्योंकि इनकी हालत बहुत ज़्यादा गंबीर है और यहां पर हमने फिलहाल इनको ट्रीटमेंट दे दिया है दिलवाद यह है और हम यहां से भेज रहे हैं कौशिश है कि इसकी जानमच जाये और इनके पैड़ीर से भी हमने बात की है तो उन लोगों नहीं को करशायर बुलाए तो हाइर सेंटर में तो वही हम को भेज रहे हैं और कोशिश करेंगे तो आप दुआ करेंगे अल्ला ताला इसकी जान बचा देगे हमारी ये वीडियो सिर्फ एक दिन लेट होई और हमने सोचा था कि ये भाई हमारा ठीक हो जाएगा उसके बाद हम अपनी वीडियो को डालेंगे लोगों को दिखाएंगे कि एक जान बस सकी लेकिन हाया फ्सोर्स के वो भाई अब दुनिया में नहीं रहा हमने पूरी कोशिश की भाई को बचाने की लेकिन जिन्दगी और मौत अल्ला के हाथ में होती है खुदा के हाथ में होती है बेहत कोशिश के बाद भी हम उस भाई को नहीं बजा पाए हमने एंबुलेंस करके उसको उनकी घर तक पहुचा दिया लेकिन जब तक घर पहुचने के कुछ घंटे बाद हमारे भाई की मौत हो गई मैं सिर्फ वीडियो इसलिए डाल रहा हूँ कि आज की समाज की लोग हमारी लोग डरते हैं ऐसे लोगो हॉस्पिटल तक पहुचाने में तो मेरे भाई शायद अगर उस मेरे भाई को सही वक्त पे हॉस्पिटल में ले जाये जाता तो शायद उसकी जान बच सकती थी क्योंकि शायद मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जिंदगी मोत अल्ला के हाथ में होती है हमने पूरी कोशिश की लेकिन कोशिश करने के बाद भी भाई नहीं बच पाया तो बस यही आपसे रिक्वेस्ट है कि कभी भी आपको ऐसा मोका मिले कि किसी के हेल्प आप कर सकते हैं तो हेल्प कीजिए और ऐसे वक्त में हेल्प कीजिए जैसा वक्त यह चला है बहुत हमारे देश के लिए बहुत बुरा वक्त ही कहूंगा बुरा वक्त है लोग के पास खाना नहीं है, सरकार पुरी कोशिश कर रही है समाज के लोग भी आ गया रहे हैं लेकिन फिर भी कहीं न कहीं बहुत सो लोग भूख के सो रहे हैं तो आप लोग आईए समाज में आगे आईए अपने रसोई चलाईए, अपने दिल खोली अपनी तिजोरी खोल जिए, लोग को दान कीजिए लोग के गएर पर खुशिया बाटिए क्योंकि न जाने कब हमारी भी आखरी शाम हो जाए और हमारी आखरी मन्जिल यही है जो आप मेरे पीचे देख सकते हैं महत बहुत शुक्रिया, अल्ला हाफीज